Welcome student. तो यहाँ पे हमारे पास halo alkane halo arene class 12 का NCERT Exemplar के अंदर का एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखो, which is the correct increasing of boiling point of the following compound. यहाँ पे boiling पॉइंट की इंक्रीजिंग ऑर्डर यहाँ पे हमें समझना है। पहला कंपाउंड है 1 आयोडोब्यूटेन, दूसरा है 1 Bromobutane, तीसरा है 1 क्लोरोब्यूटेन और Butane. तो यहाँ पे इनके स्ट्रक्चर जब हम समझेंगे, अब यहाँ पे चारों कंपाउंड जो है 1 आयोडोब्यूटेन हो, 1 Bromobutane हो, 1 क्लोरोब्यूटेन हो और Butane हो, इनमें सब में कार्बन की चेन सेम है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कार्बन के नंबर सेम है और आयोडीन यहाँ पे आपका सबसे मॉलिक्यूलर वेट में ज़्यादा है, उसके बाद बी आर है, उसके बाद सी एल है। तो जिसका मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा उसका यहाँ पे boiling पॉइंट क्या रहेगा, ज़्यादा रहेगा। तो मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा, साइज ज़्यादा, boiling पॉइंट उसका ज़्यादा, वैन डर वाल्स फोर्स यहाँ पे ज़्यादा रहेगा। तो यहाँ पे फिलहाल सबसे ज़्यादा मॉलिक्यूलर वेट यहाँ पे आयोडोब्यूटेन का रहेगा। क्यों? यहाँ क्योंकि यहाँ पे आयोडीन की साइज सबसे ज़्यादा है। हैलोजन में यहाँ पे आपका फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, तो आयोडीन का यहाँ पे सबसे ज़्यादा है, तो हाईएस्ट मॉलिक्यूलर वेट रहेगा। इसका मतलब यहाँ पे हाईएस्ट boiling पॉइंट भी रहेगा। तो यहाँ पे हम बोलेंगे हाईएस्ट boiling पॉइंट। और यहाँ पे इसका लोएस्ट यहाँ पे मॉलिक्यूलर वेट रहेगा, लोएस्ट मॉलिक्यूलर वेट रहेगा, तो यहाँ पे इसका लोएस्ट boiling पॉइंट भी रहेगा। तो ये हो गया आपका लोएस्ट boiling पॉइंट, ये हो गया हाईएस्ट। तो यहाँ पे हम अरेंज करेंगे। अभी देखो देखो यहाँ पे इसका एक नंबर हो जाएगा, इसका दो नंबर हो जाएगा, इसका तीन नंबर हो जाएगा, इसका चार नंबर हो जाएगा। तो यहाँ पे इंक्रीजिंग boiling पॉइंट के ऑर्डर में यहाँ पे Butane सबसे कम, उसके बाद 1 क्लोरोब्यूटेन, उसके बाद 1 Bromobutane और सबसे ज्यादा रहेगा 1 आयोडोब्यूटेन। तो यहाँ पे हमारा कौन सा ऑप्शन दिखाई दे रहा है, देखो सबसे ज्यादा 1 आयोडोब्यूटेन, मतलब फर्स्ट के अंदर यहाँ पे देखो, फर्स्ट के अंदर यहाँ पे कंप्लीटली मैच हो रहा है। देखो कंप्लीटली यहाँ पे मैचिंग हो गया, Butane से ज्यादा 1 क्लोरोब्यूटेन, उससे ज्यादा 1 Bromobutane और सबसे ज्यादा 1 आयोडोब्यूटेन। तो option number 1 is a correct answer. आप इस क्वेश्चन को बहुत अच्छी तरह से आप समझ गए होंगे। I hope understand explanation. Thank you.